हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग कवर करेंगे 4 सितंबर 2023 का फुल पत्ती करंट अफेयर्स फुल रिवीजन। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिए। PDF के लिए आप लोग जो है टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप लोग जो है the study line application को डाउनलोड कर लीजिए, वहां से आपको जो है यह मिल जाएगा PDF फटाक से, ठीक है ना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में इसरो ने किस रॉकेट से आदित्य एल वन का सफल परीक्षण किया है? तो वो रॉकेट का नाम है P S L V C fifty seven और ये कब किया गया है? 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम में। ए एम मतलब सुबह के समय में, ठीक है, यानी कि 12 बजे से पहले। और देखा जाए यहाँ पे तो ये कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से इसे लॉन्च किया गया है। मैंने आपको कई बार बताया है कि भारत का जो इसरो है, क्या नाम है? I S R O, ISRO, Indian Space Research Organisation. इसकी स्थापना जो है 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। कब? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो प्रेजेंट में अभी अध्यक्ष है वो एस सोमनाथ है। और इसरो जब भी कोई भी सैटेलाइट लॉन्च करती है या प्रक्षेपण करती है तो वो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से ही करती है, ठीक है ना, याद रखिएगा। इतना समझ में आ गया ना। अब आगे देखते हैं। आगे है भारत की पहली सूर्य आधारित ये वेधशाला है। ये मिशन जो है भारत की पहली है, याद रखना है सूर्य के लिए। अगला है ये एल वन पॉइंट के हेलो ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा और ये लगभग 125 दिन इसमें लगने वाला है। अच्छा, ये एल, एल जो है, एल पॉइंट को क्या कहा जाता है? एल वन पॉइंट को लैग्रांज पॉइंट कहा जाता है। ये करीबन 15 लाख किलोमीटर दूरी जो है पृथ्वी से है, जहां पर ये एल वन पॉइंट है। यहीं पर जो है आपका ये जो मिशन भेजा गया है वो वहां पर जाकर के रुकेगा और चारों तरफ घूम के जो है परीक्षण करने वाला है सूर्य का। बात करें यहाँ पे सूर्य, अच्छा ये लैग्रांज पॉइंट क्या है, आपको ध्यान रखना है कि मान के चलिए ये सन है, ठीक है, और ये मान के चलिए पॉइंट है, सॉरी पृथ्वी है। तो सन और पृथ्वी के बीच में ऐसा एक दूरी जहां पे हो, होगा जहां पे ना तो इसका जितना ये फोर्स लगाएगा गुरुत्वाकर्षण का, ये भी उतना ही फोर्स लगाएगा, यानी कि दोनों बराबर हो जाएगा, यानी कि बराबर हो जाएगा तो वो वस्तु जो है ना तो इधर जाएगा ना इधर जाएगा। तो ये जो सूर्य और पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो लगभग बराबर होता है एल वन पॉइंट पर, यहीं पे जो इसको भेजा जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए क्यों लॉन्च किया गया है, क्योंकि सौर जो सौर तूफान है या फिर सौर पवन है या फिर सौर, सौर की जो बाहरी परत है जिसको कोरोना कहा जाता है, उसके अध्ययन के लिए जो है इनको भेजा गया है, ठीक है ना।
अब Lallantop प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Lallantop प्रश्न में देखते हैं हम लोग, जैसे चंद्रयान थर्ड, इसको किस जो किससे लॉन्च किया गया था, L B M third M four से, और इसे जो है हम लोग बाहुबली के नाम से भी जानते हैं। इसको कब लॉन्च किया गया, 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब देखते हैं यहाँ पे डी एस आर, ठीक है, डी एस आर ये क्या है, सिंगापुर का उपग्रह है, जो कि याद रखना है P S L V C fifty से फिफ्टी सिक्स से लॉन्च किया गया था। आगे यहाँ पे पार्कर सोलर प्रोब मिशन, ये जो है नासा के द्वारा 2018 में छोड़ा गया था सूर्य के लिए, ठीक है ना। आगे यहाँ पे कि सूर्य मिशन देखा जाए तो सोहो मिशन जो है ये नासा का है, जो कि सूर्य मिशन है। और जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है ना, देखिए ये आपको मैंने कई बार बताया है कि इससे पहले जो है दो बार दो ही देश जो है सूर्य के लिए गया है, जिसमें से एक तो नासा है यानी कि अमेरिका है, दूसरा यूरोपियन स्पेस एजेंसी है जिसको ई एस ए कहते हैं। जो नासा ने भेजा है उसको सोहो मिशन कहते हैं, और जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने सूर्य मिशन भेजा है उसको यूलिस, यूलियस मिशन कहते हैं, ठीक है ना। आगे देखा जाए N B S zero one, ये क्या है, ये है आपका G S L V F twelve से लॉन्च किया गया था, और इसरो का जो है ना, इसरो का ये सेकेंड पीढ़ी का जो फर्स्ट जो है एक तरह से उपग्रह माना जाएगा, जो नेविगेशन सिस्टम प्रणाली पर आधारित है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि हाल ही में, हाल ही में समुद्री तूफान हाई, हाई क्वी ने कहाँ भीषण तबाही मचाई है, तो ये ताइवान में जो है ये समुद्री तूफान है जिनका नाम है हाई क्वी, इन्होंने जो है तबाही मचाई है, ठीक है। और देखा जाए यहाँ पे 16 में जो है 16 तूफान ये हांगकांग का है, 16 तूफान हांगकांग का है, और हाई क्वी तूफान जो है ये ताइवान का है, ठीक है। आगे देखा जाए बिपरजॉय, अच्छा बिपरजॉय का नामकरण किसने किया, बांग्लादेश ने किया। आपको पता है अभी ये हाल ही में चर्चा में रहा था, ये अरब सागर में आ, आया था, ठीक है। अब देखा जाए यहाँ पे कि ये अरब सागर किधर है, मैंने आपको कई बार मैप ड्रॉ करके बताया है। मान के चलिए ये जो है आपका इधर साइड जो है आपका ये गुजरात साइड है, ठीक है, गुजरात है, ऊपर में राजस्थान है। तो ये इस साइड जो आप देखते हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, ये साइड में आप जो देखते हैं इधर ही आपका जो है पश्चिम साइड में आपका अरब सागर है, ठीक है ना। आगे मोचा का नामकरण किसने किया था, यमन ने किया था, बंगाल की खाड़ी में आया था। असनी का नामकरण जो है श्रीलंका ने किया था, बंगाल की खाड़ी में आया था। और जो इडालिया तूफान है ये फ्लोरिडा में आया था, अमेरिका में, ठीक है, याद रखना है। अगला जो प्रश्न है वह है हाल ही में भारतीय मूल के अर्थशास्त्री जो धर्मन शनमुगरत्ना है किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? ये सिंगापुर के राष्ट्रपति चुने गए हैं। ये नब्बे नंबर के राष्ट्रपति हैं, कार्यकाल छह वर्ष का होने वाला है। पार्टी का नाम है पीपल एक्शन पार्टी और यह जो है आईएमएफ के पहले एशियाई अध्यक्ष थे, ठीक है। आईएमएफ के पहले एशियाई अध्यक्ष कौन थे? यही थे जो कि राष्ट्रपति बने हैं सिंगापुर के, ठीक है।
Lallantop प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जैसे देखा जाए यहाँ पे भारत के निर्विरोध निर्वाचित राष्ट्रपति कौन है? नीलम संजीव रेड्डी है, ठीक है। राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष होनी चाहिए। राष्ट्रपति का चुनाव एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा है। और देखा जाए यहाँ पे जो राष्ट्रपति का चुनाव विवाद होता है उसका निपटारा जो है ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आर्टिकल 71 के तहत किया जाता है। और देखा जाए यहाँ पे राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम उम्र 35 वर्ष होना चाहिए, उपराज्यपाल के लिए 35 वर्ष होना चाहिए, राज्यसभा का जो मेंबर होता है सदस्य उसके लिए 30 वर्ष होना चाहिए और जो लोकसभा का जो सदस्य है उसके लिए जो है 25 वर्ष होना चाहिए न्यूनतम उम्र। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद जो है मैंने अभी जस्ट कुछ देर पहले ही वर्तमान में कौन क्या इनका वीडियो अपलोड, अपलोड कर दिया है। आप लोग जाइए और वहां पर के वहां पर जो मैंने अपलोड किया है ना उस वीडियो को देखिए, उससे यकीन मान, मानिए मेरा वो वीडियो आप आप लोग देखेंगे तो बहुत ही अच्छा फील करेंगे। मैंने बहुत सारा एक्स्ट्रा फैक्ट बताया, चाहे राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री हो, सुप्रीम कोर्ट हो, कोई सा भी हो, मैंने बहुत तरह से, अ, करंट के साथ साथ जो आपको एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताते हुए गया हूं मैं उसी वीडियो में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अमेरिका स्थित, अमेरिका स्थित ग्लोबल फाइनेंस पत्रिका ने किसे विश्व स्तर पर शीर्ष केंद्रीय बैंकर नामित किया गया है? तो वो शक्तिकांत दास को जो है ये शीर्ष केंद्रीय बैंकर नामित किया है। ये आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर है। आपको पता है नहीं, आरबीआई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इसकी स्थापना जो है 1934 एक्ट के तहत होती है, लेकिन इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को होती है। अच्छा, जब इसकी स्थापना होती है तब इसका मुख्यालय कोलकाता में होता है। अभी आपको पता होगा कि आरबीआई का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे, मुंबई में। अच्छा, इसको कब ट्रांसफर कर दिया गया? 1937 में इसको जो ट्रांसफर करके मुंबई कर दिया गया। अच्छा, जब इसकी स्थापना हुई थी ना आरबीआई की, तब ये भारत का बैंक नहीं था, यानी कि ये प्राइवेट बैंक था। तब आप कहेंगे ये भारत का बैंक कब हुआ? देखिए, जब भी किसी चीज का राष्ट्रीयकरण होता है तो वो भारत सरकार के अंतर्गत आ जाता है। तब आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का जो है राष्ट्रीयकरण हुआ और इस तरह से आरबीआई जो है भारत के अंतर्गत आ गया, ठीक है ना। इतना आपको समझ में आ गया। देखिए, गवर्नर ऑफ द ईयर भी जो है जून 2023 में शक्तिकांत दास को ही दिया गया था। ए प्लस रेटिंग जो है ये स्विट्जरलैंड, वियतनाम और भारत को दिया गया है इसमें, ठीक है। अगला देखते हैं Lallantop प्रश्न में, जैसे कि आरबीआई की स्थापना जो है ये भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत हुआ था। अच्छा, आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? सीडी देशमुख थे, ये भारतीय गवर्नर हैं, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देखा जाए यहाँ पे पॉलिसी रेट जो नीति दर है ये रेपो रेट कहा जाता है मौद्रिक नीति समिति को, ठीक है। आगे उद्गम पोर्टल जो ये आरबीआई के द्वारा जारी किया जाता है।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस अमेरिकी राज्य ने अक्टूबर को हिंदू हेरिटेज मंथ घोषित किया है? तो जॉर्जिया ने किया है। किसने? जॉर्जिया ने। क्यों किया है? क्योंकि महात्मा गांधी जयंती, नवरात्रि, दीपावली, दशहरा का महीना, ये सभी जो है एक आने वाला है, तो इसलिए ये हिंदू हेरिटेज मंथ जो है घोषित किया है इसी में, ठीक है, याद रखिएगा अक्टूबर में। आगे देखा जाए यहाँ पे यूएसए, यूएसए में जो है टोटल 50 प्रांत है, जिसमें से देखा जाए अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में है और किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो पोटोमेक नदी के किनारे बसा हुआ है। राष्ट्रपति है यहाँ के जो बाइडेन, उपराष्ट्रपति है कमला हैरिस, ठीक है। अच्छा, अमेरिका जो वाशिंगटन डीसी है यहाँ पे दो, दो संगठन का मुख्यालय है, एक तो आईएमएफ का मुख्यालय है, दूसरा किसका मुख्यालय है? तो वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है। क्या इन दोनों के बारे में आपको पता है? आपको पता रहना चाहिए। क्या इन दोनों को जो है जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के तहत 1944 में होती है, लेकिन आईएमएफ की स्थापना जो है 1945 में होती है और वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में हो जाती है उसी समय। आगे कि हिंदू फोबिया की निंदा करने वाले प्रस्ताव का पारित करने वाला जो यूएसए का पहला राज्य जॉर्जिया बना है। कौन? जॉर्जिया, ठीक है। आगे यहाँ पे है कि Lallantop प्रश्न, राष्ट्रीय पोषण माह जो है ये सितंबर माह में मनाया गया है। आगे देखा जाए बाजरे का जो अंतर्राष्ट्रीय वर्ष जो है ये किसे घोषित किया गया? 2023 को घोषित किया गया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है यूएसए से लिया गया है और ये अनुच्छेद जो है 61 के तहत जो है भारत के राष्ट्रपति पर ये महाभियोग लगता है, ठीक है। हाइड्रोफोबिया जो है ये क्या है? ये पानी से डर लगना, ये जो हाइड्रोफोबिया कहलाता है और ये रेबीज के रोग में होता है। अच्छा, रेबीज रोग आपको पता है कि क्या होता है? जब जब कुत्ता किसी आदमी को या किसी व्यक्ति को कुत्ता जब काट ले तो उसे रेबीज रोग हो जाता है और उसे जो है आगे चल करके पानी से डर लगने लगता है और धीरे धीरे उनकी मृत्यु हो जाती है। इसीलिए जब भी आप किसी को भी कुत्ता काट लिया जाए तो जो उसका एक जो ट्रीटमेंट होता है भी उसे जरूर लगाएं, ठीक है। आगे हाल ही में किसे नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला है? तो वो राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स कंपनी को जो है नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला है। अभी वर्तमान में भारत में कुल चौदहवीं जो है नवरत्न कंपनी बनकर के उभरी है। ये आपको याद रखना, ये नवरत्न कंपनी जो है ये टोटल चौदह हो गया है, ठीक है। और जो आपको ध्यान रखना, ये जो राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स है इसकी स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था, हेडक्वार्टर मुंबई में है। और ये तेरहवीं जो है आपको याद रखना ओएनजीसी विदेशी है और विदेश है, और बारहवीं जो है ये रेल विकास निर्गमन लिमिटेड है, ठीक है। आगे देखा जाए यहाँ पे जो मुंबई है, मुंबई में कई चीजों का जो आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अब कौन कौन सा मैं आपको एक बार रिवीजन करा देता हूँ। एक तो आपको ध्यान रखना आरबीआई के बारे में, दूसरा एसबीआई के बारे में, तीसरा सेबी के बारे में, चौथा बीसीसीआई के बारे में, पांचवा जो है यूनियन बैंक के बारे में। ये सभी का मुख्यालय कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो मुंबई में देखने को मिलेगा, ठीक है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बोर्ड या फिर एनएसई हो गया, ये सभी का मुख्यालय कहाँ पे? मुंबई में ही है, ठीक है।
आगे देखा जाए यहाँ पे तेरहवीं महारत्न कंपनी जो है ऑयल इंडिया लिमिटेड है, बारहवीं महारत्न कंपनी आरएसी लिमिटेड है। और यूरिया गोल्ड से सल्फर की कमी को दूर करने के लिए जो है कहाँ पे ये राजस्थान से लॉन्च किया है प्रधानमंत्री ने, ठीक है। आगे यहाँ पे है हाल ही में किस भारतीयों को वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है? तो शांता थोटम को। किसको? शांता थोटम को। ये तेलंगाना के हैं जिनको भारत जो है वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड मिला है। ये ब्रिक्स इनोवेशन फोरम जो है इस ये इससे इसके तहत दिया गया है। आगे देखा जाए यहाँ पे कि आयोजन जो है ये मास्को में हुआ था, रूस में, ठीक है। ये पहली बार हुआ था ब्रिक्स का जो हुआ था आयोजन, ठीक है। आगे यहाँ पे देखा जाए कि समावेशी व गुणवत्ता मूलक शिक्षा जो है उस पर काम किया गया है, इस कारण से इनको जो है यह अवार्ड दिया गया है। अगला है Lallantop प्रश्न में कि ब्रिक्स 2023 का मेजबान जो है ये दक्षिण अफ्रीका है, ये पंद्रहवीं बैठक हो रही है। आपको ध्यान रखना है कि जो दक्षिण अफ्रीका है यहाँ पे और क्या क्या चीज का हो गया है, जैसे अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो हुआ वो पहली बार हुआ और वो कहाँ पे हुआ, दक्षिण अफ्रीका ने होस्ट किया। उसमें इंडिया जो विजेता रहा, किसको हरा करके, इंग्लैंड को हरा करके। अच्छा, टी ट्वेंटी महिला वर्ल्ड कप भी हुआ है, कहाँ पर, दक्षिण अफ्रीका में ही हुआ है और इसमें ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को हरा दिया। एक है अंडर 19 टी ट्वेंटी महिला विश्व कप, एक है सीधा टी ट्वेंटी महिला विश्व कप। अंडर 19 पहली बार हुआ है और ये दक्षिण अफ्रीका में हुआ है, इसलिए याद रखना आपको। अगला, ब्रिक्स में दक्षिण अफ्रीका शामिल 2010 में हुआ था। ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ पे हुआ था, यकीन वर्ष रूस 2009 में हुआ था, ठीक है। ब्रिक्स के नवीनतम सदस्य देश जो है छह देश है टोटल, ये नवीनतम जो जिसका नाम है अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब, यूएई, ये सभी जो है ब्रिक्स में जो है जुड़ने वाले नवीनतम छह सदस्य हैं। इससे पहले टोटल पांच ही सदस्य थे। आगे यहाँ पे कि हाल ही में जी ट्वेंटी शेरपा की चौथी बैठक कहाँ प्रारंभ हुई है, तो नूह हरियाणा में हुई है। कहाँ पे, नूह हरियाणा में, ठीक है। आगे देखा जाए जी ट्वेंटी जो है ये किस कैसे कहा जाता है, देखिए टोटल 19 देश इसमें शामिल है और एक यूरोपियन एजेंसी शामिल है, इन दोनों के मिलने से ही जी ट्वेंटी कहलाता है, ठीक है ना। अच्छा, इसकी स्थापना जी ट्वेंटी का उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, इसका कोई भी हेडक्वार्टर नहीं है, ध्यान रखिएगा। 2023 में जी ट्वेंटी का होस्ट आपको पता है भारत कर रहा है, ये अठारहवीं बैठक है, याद रखना है। शेरपा जो ये अमिताभ कांत है। अच्छा, भारत जो है इस बार किसका किसका होस्ट कर रहा है इसे भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे देखिए अभी जो हाल ही में आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप चल रहा है ना, ये भी आपका जो इंडिया ही होस्ट कर रहा है। जी ट्वेंटी का इंडिया होस्ट कर रहा है, एससीओ का इंडिया होस्ट कर रहा है, जो महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुआ वो भी इंडिया ही होस्ट किया। हॉकी वर्ल्ड कप जो हुआ उड़ीसा राउरकेला में, वो भी इंडिया ने ही होस्ट किया, ठीक है, याद रखना ये सभी। अगला Lallantop देखते हैं, सूरज कुंड मेला जो है ये फरीदाबाद फरीदाबाद हरियाणा में हुआ होता है, या फिर हरियाणा में ही होता है सूरज कुंड मेला अधिकतर, ठीक है। राखीगढ़ी जो है ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा संग्रहालय बनने जा रहा है राखीगढ़ी में, याद रखना ये भी हरियाणा में है। हरियाणा पृथक राज्य जो है ये कब बना था, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में बना था। जी ट्वेंटी दो का होस्ट जो है ये ब्राजील करने वाला है, याद रखना है। अच्छा, 2022 में कहाँ पे हुआ था? तो 2022 में इंडोनेशिया में हुआ था, 2023 में इंडिया में हो रहा है और 2024 में ब्राजील में होने वाला है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय फिल्म के एवं टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो रंगनाथ मा-, माधवन को नियुक्त किया गया है शेखर कपूर के स्थान पर, ठीक है, याद रखना है। F I T, F I, F I T I जो है इसकी स्थापना जो है याद रखना, स्थापना 1960 में हुआ था, हेडक्वार्टर यहाँ पे पुणे महाराष्ट्र में है। अगला देखा जाए यहाँ पे कि प्रेस इन जो Lallantop प्रश्न है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो PIB, ठीक है, इसकी स्थापना 1919 में हुआ था। पहले भारतीय प्रमुख जो है जे नटराजन थे, वर्तमान में महानिदेशक जो है मनीष देसाई हैं, राजेश मल्होत्रा के स्थान पर बने हैं। कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो सूचना मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसके मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के पुरुष की पुरुष एवं महिला हॉकी टीम ने हॉकी फाइव एस एशिया कप 2023 का पहला संस्करण जीता है? तो वो भारत ने जीता है। कहाँ पे आयोजन हुआ था? ओमान में आयोजन हुआ था। उप विजेता जो है पाकिस्तान रहा है पुरुष, ठीक है। महिला उप विजेता जो है ये थाईलैंड रहा है। देखा जाए कहने का मतलब है कि महिला ने भी और पुरुष ने भी भारत का जो वो एस, जो five hockey five S Asia cup 2023 हुआ उसमें जीत लिया है। पुरुष वाला में जो है ये पाकिस्तान उप विजेता रहा यानी कि हारा, और महिला वाला में थाईलैंड हारा, ठीक है। अब देखते हैं महत्वपूर्ण बिंदु, जैसे फीफा महिला वर्ल्ड कप 2023, इसमें विजेता जो है स्पेन रहा है इंग्लैंड को हरा करके। ये हुआ कहाँ था? ये हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। ये नवे नंबर का था। अच्छा, हॉकी वर्ल्ड कप जो 2023 का हुआ, आपको पता नहीं उड़ीसा में हुआ, मैंने आपको ऊपर में बताया था। ये जर्मनी जो है जीता है बेल्जियम को हरा करके। अगला यहाँ पे इंटर, इंटरकॉन्टिनेंटल कप 2023 जो हुआ, इसमें भारत जो है विजेता रहा लेबनान को हरा करके। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 जो हुआ ये कतर दोहा में हुआ, विजेता अर्जेंटीना रहा, किसको हरा करके? फ्रांस को हरा करके। इस तरह से मैंने आपको 4 जो सितंबर है इसका करंट अफेयर्स मैंने कंप्लीट रिवीजन करा दिया। ये वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।